कोटा मेडिकल कॉलेज इस्पिताल के आइसुलेशन वार्ड में पिडावा निवासी मोहन लाल की मौत हो गई थी जिसके जाच रिपोर्ट कौरोना नेगेटिव आई है जिसका श्रव एमबीएस की मोर्शे में रखवाया गया था सुबवार को इसका पोस्टमाटम कर परिच को सपोर्ट कर दिया गया पिडावा निवासी मरीच मोहन कुष्ण निवार को एमबीएस में रैफर किया था लेकिन उसके लक्षन कौरणा से संबंधी थे इसके लिए उसे एमबीएस से नियो मैडिकल कॉलेज हॉस्पिटल फेच दिया गया जहां उसकी मौत हो गई एमबीएस के इमर्जेंसे कर्मचारियों में दिन भर दहशत रही मरीच को कौरणा संदिग मानते वे उसे नए अस्पिताल में रैफर कर दिया गया था वहां उसके कौरणा के सेंपल लिए गए मरीच की जब मौत हो गई तो एमबीएस के इमर्जेंसे स्टाफ को ये फैस सताने लगा कि यदि वे पॉजिटिव आ गया तो पूरा इमर्जेंसे स्टाफ उसके संपर्क में खरीब ठाए खंटे रहा था ऐसे में वे खर भी गए और कई और चके भी गए इस मामले में अस्पताल पर शासन किला पर वाही भी सामने आई है